देखो बेटा, अब क्वेश्चन नंबर टू में ये कह रहे हैं simplify each of the following expressions. तो पहला है तुम्हारे पास थ्री प्लस रूट थ्री, ठीक है, again two plus root two. तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, सिंपल क्या करना है तुमको, पहले थ्री को इससे करो फिर थ्री को इससे कर लो, ठीक है। क्या करेंगे, थ्री टू ज़ार सिक्स, प्लस का साइन लगाओ, फिर थ्री इंटू ये कितना हो जाएगा, थ्री रूट टू, ठीक है, आया समझ में। अब क्या करोगे, देखो प्लस का साइन है तो सिंपल तुम एक प्लस लगा दो। फिर क्या करोगे, अब तुम रूट थ्री को इससे करोगे फिर रूट थ्री को इससे कर दोगे, ठीक है। तो रूट थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा, टू रूट थ्री, ठीक। फिर प्लस का साइन इधर है, प्लस प्लस क्या हो जाता है, प्लस। अब ये क्या हो जाएगा, root three into root two, ठीक है बेटा। ये क्या हो जाएगा, six plus three root two plus two root three plus ये क्या हो जाएगा, रूट ले लो, दोनों को अंदर मल्टीप्लाई कर दो। मैंने कॉमन रूट लेके अंदर दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, आसान था। अब आ जाओ तुम इसके सेकंड पार्ट पर। बच्चों तुम लोग को पता है मेरा हाथ जल गया है बहुत ज़्यादा, फिर भी मैं तुम लोग को क्लास ले रही हूँ, मेरा पूरा यहाँ से हाथ जला हुआ है, इसलिए मुझे थोड़ी प्रॉब्लम भी हो रही है लिखने में। भाई इतनी मेहनत कर रही हूँ, अब तो खूब अच्छे से देख लो, सबको सब्सक्राइब कर दो, ठीक। चलो ये है तुम्हारे पास सेकंड पार्ट है, three root three into three minus root three, ठीक। क्या करोगे, मुझे एक फॉर्मूला नज़र आ रहा है, A plus B into A minus B, ठीक है। फॉर्मूला क्या कहता है, अगर A plus B into A minus B तो हम A square minus B square करते। यहाँ पर ए क्या हो जाएगा, थ्री, थ्री का स्क्वायर कर दो, माइनस बी क्या है तुम्हारे पास, रूट थ्री, उसका भी स्क्वायर कर दो, ठीक। थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ार नाइन। अब root three into root three क्या होता है बेटा, जब भी रूट में जो भी नंबर होता है उसका स्क्वायर करोगे तो वही बनेगा। Root three into root three क्या बनेगा, थ्री, ठीक है। आंसर कितना आ जाएगा तुम्हारे पास, सिक्स, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ तुम इसके थर्ड पार्ट पे। बहुत आसान चैप्टर है बेटा ये तुम लोग का, है ना, खूब मेहनत से पढ़ो। और अभी तो भाई स्टार्टिंग है नाइन्थ की, जितनी मेहनत से करोगे उतनी जल्दी तुम्हारे लिए मैथ्स बहुत ईजी हो जाएगी। अब है तुम्हारे पास root five plus root two का स्क्वायर, ठीक है। क्या फॉर्मूला है इसका, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का, ए, पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, ठीक है। यहाँ पर देखो ए क्या है, रूट फाइव, तो रूट फाइव का स्क्वायर कर दो, ए स्क्वायर। बी क्या है, रूट टू, उसका स्क्वायर कर दो, A square plus B square plus two A into B, ठीक है।
रूट फाइव का स्क्वायर, मैंने बताया रूट में जो भी नंबर होगा उसका स्क्वायर कर दो तो वो ये बाहर आ जाता है। रूट फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव, रूट टू का square two, plus two, under root ले लो, टू फाइव ज़ार टेन, ठीक है। फाइव प्लस टू हो जाएगा seven plus two root ten, this will be your answer, ठीक है। अब आ जाओ इसके फिफ्थ फोर्थ पार्ट पे, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपके पास, root five minus root two, ठीक, root five minus root two into root five plus root two, ठीक है। देखो बच्चों अगेन हमारे पास क्या हमें नजर आ रहा है, a minus b into a plus b. कौन सा फॉर्मूला लगेगा, a square minus b square. A square क्या हो जाएगा, रूट फाइव का square minus b square root two का स्क्वायर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, रूट टू का square two, answer will be three, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching Braino Solution.